हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class twelve exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर सेवन का सेकेंड नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए कहता है solve the following system of equations using matrices, यानी कि ये जो ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया हुआ है इनको जो है वह Matrix Method का यूज करके हमको सॉल्व करना है। तो चलिए इनको सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन तो जो पहले यानी कि ये जो ये जो एक्स वाई और जेड का जो कोफिशिएंट है उनको हम ए मैट्रिक्स के अंदर लिखते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम लेट मान लेते हैं ए इक्वल टू ये जो एक्स वाई एंड जेड का जो कोफिशिएंट है उनको हम लिख देते हैं। तो ये देखिए one minus one two three four and minus five two minus one three ये लिख दिए। और हम ए एक्स मैट्रिक्स के अंदर हम लिखते हैं एक्स वाई जेड, ये तीन तीन वेरिएबल है तो ये लिख दिए। And B, B matrix equal to क्या हो जाएगा, ये आर एच एस आर वाला जितना है वो सभी हो जाएगा। तो सेवन माइनस फाइव एंड ये ट्वेल्व ये हो गया। एक्चुअली देखिए ये जो पहले देखिए यानी from equation from from equation first second and third, first second and third से क्या रिजल्ट आता था, तो ये रिजल्ट आता था A X equal to B, therefore X equal to A inverse B. ठीक है, अब देखिए पहले हम इनका Determinant चेक करते हैं, तो हमें inverse के यहाँ जरूरी होगा ना, तो पहले हम इनका Determinant चेक करते हैं कि या सिंगुलर है या फिर नॉन सिंगुलर। तो Determinant ऑफ ए निकालेंगे तो ये one minus one two three four minus five two minus one three. देखिए इनको जो है वह आर वन से हम एक्सपेंड कर देते हैं, तो आर वन से करेंगे तो ये वन इंटू रो और ये कॉलम चार तिया बारह प्लस पाँच, ये बारह प्लस कितना हो जाएगा पाँच प्लस वन इंटू ये रो और ये कॉलम, ये थ्री थ्री जा नाइन और प्लस टेन, नाइन और प्लस टेन हो जाएगा। ठीक है, और ये प्लस टू इंटू ये रो और ये column minus three minus eight minus three minus eight हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए Determinant ऑफ ए यानी कि ये ट्वेल्व प्लस फाइव तो कितना होता है, तो ये ट्वेल्व और ये यहाँ पे देखिए एक बार हम देख लेते हैं, ये रो और ये कॉलम, ये देखिए ये ट्वेल्व और ये माइनस नहीं होगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर माइनस माइनस तो प्लस हो गया, लेकिन यहाँ पर बीच में हम माइनस देते हैं तो यहाँ पर माइनस होगा बल्कि प्लस नहीं होगा। ठीक है, तो ये देखिए ट्वेल्व में से फाइव जगह तो सेवन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन, और ये देखिए ये देखिए ये नाइन प्लस टेन कितना होता है, तो ये नाइनटीन होता है, तो प्लस नाइनटीन, और ये देखिए यानी माइनस इलेवन दूनी माइनस ट्वेंटी टू, तो देयरफॉर Determinant ऑफ ए जो है वह कितना आ जाएगा, तो Determinant ऑफ ए जो है वह फोर आ जाएगा। तो Determinant यहाँ पर फोर आया है तो हम जानते हैं कि यह नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो इनका inverse एग्जिस्ट करेगा, तो inverse एग्जिस्ट करेगा तो उनके लिए हमें क्या चाहिए, तो उनके लिए हमें Adjoint चाहिए। तो Adjoint निकालने से पहले हमें कोफैक्टर भी चाहिए, तो चलिए हम इनका जो है पहले कोफैक्टर निकालते हैं। तो कोफैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर लिख देंगे चूंकि Cofactor of A, cofactor of A हम इनसे पिछले वीडियो में बताए थे कि हम डायरेक्ट कैसे निकालते हैं, वो आपको हम बताते हैं। तो ये रो और ये कॉलम ढक देंगे तो ये ट्वेल्व माइनस फाइव तो ये कितना होता है सेवन, और ये देखिए ये रो और ये कॉलम तो ये नाइन प्लस टेन तो ये नाइनटीन होगा, और ये रो ये रो और ये कॉलम तो माइनस थ्री और ये माइनस एट तो माइनस कितना होगा तो माइनस इलेवन होगा, तो ये माइनस इलेवन हो गया। ठीक है, अब देखिए हम इनका इन सभी का निकालते हैं, तो ये रो और ये कॉलम ये माइनस थ्री और plus two, minus three plus two तो ये कितना होता है माइनस थ्री प्लस टू तो ये वन हो जाएगा। ये और ये तो ये थ्री और ये फोर तो ये माइनस वन, माइनस वन हो गया। ठीक है, और फिर हम इनका निकालेंगे तो ये रो और ये कॉलम, ये रो और ये कॉलम तो ये माइनस वन और ये प्लस टू तो माइनस वन और प्लस टू कितना होता है माइनस वन और प्लस टू तो ये वन होता है, वन होता है। तो अब देखिए हम क्या अब किसका निकालते हैं, तो देखिए यहाँ पर ये इतना हो गया। अब हम इन इनका निकालते हैं, तो ये रो और ये कॉलम ये फाइव और ये minus eight, five minus eight, five minus eight कितना होगा तो माइनस थ्री हो जाएगा। और ये देखिए इनका निकालेंगे तो ये रो और ये कॉलम तो ये माइनस पाँच और माइनस छः तो माइनस ग्यारह, तो ये माइनस ग्यारह हो जाएगा। और ये देखिए ये रो और ये कॉलम तो ये फोर और plus three, four plus three तो ये सेवन हो जाएगा। ये देखिए ये जो है वो हम यानी कि ये देखिए अब यहाँ पे साइन भी ना चेंज होगा, तो साइन चेंज होगा तो यहाँ पे, यहाँ पर साइन, यहाँ पे, यहाँ पे जो है वह यहाँ पर नहीं बल्कि यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा, और जो है यहाँ पर साइन ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर भी साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब देखिए इनका ट्रांसपोज कर देंगे तो हमारा Adjoint निकल जाएगा, Adjoint ऑफ ए ये कितना आ जाएगा, तो Adjoint ऑफ ए आ जाएगा सेवन माइनस नाइनटीन और ये माइनस इलेवन। ठीक है, ये one minus one and minus one, ये माइनस थ्री एलेवन एंड ये सेवन, ये आ गया है Adjoint. हम जानते हैं now A inverse equal to formula होता है वन बटे determinant of A into adjoint of A, ये फॉर्मूला होता है। तो हम जानते हैं डिटर्मिनेंट निकला है हमारा one by four into adjoint निकला है seven one minus three minus nineteen minus one eleven minus eleven minus one seven, ये आया है। तो अब देखिए नाउ हम from equation first and second and third से क्या रिजल्ट निकाले हैं, तो ये निकाले हैं x equal to A inverse B. तो यहाँ पर देखिए x, x का वैल्यू हम रखेंगे तो x y z, x y z A inverse, A inverse one by four into ये seven one minus three minus nineteen minus one eleven and ये माइनस एलेवन माइनस वन और ये seven into B, B B B B B matrix क्या है सेवन माइनस फाइव एंड ये ट्वेल्व। अब देखिए इनको जो है वह हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से देखिए एक्स वाई एंड ये जेड, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए ये हमारा कितना कितना आएगा, ये forty nine minus five minus thirty six minus one hundred thirty three plus five और ये प्लस वन हंड्रेड थर्टी टू और ये माइनस सेवेंटी सेवन और ये प्लस फाइव और प्लस एटी फोर आएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो X Y Z equal to one by four into, ये देखिए इनको जो है हम करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, तो ये ये जो है वह एट एट फोर एंड ये ट्वेल्व। तो यहाँ से x hence hence x equal to two, y equal to one and z equal to three, यही तीनों जो है वह फाइनली हमारा आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके थर्ड नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर जो है आपको फुल KC Sinha का सोल्यूशन किया जाएगा। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।